पिखना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा ताना, कहां जा रहे हो? वो तुम्हारे प्रती इतना असंतोष जता रहा है और तुम हो क्यों उसकी सहाइता करने जा रहे हो? दाउ, मन का विकार पोन रूप से निकल जाए तो व्यक्ति गंगा के समान निर्मल और पवित्र हो जाता है यदि मेरा भक्त असंतुष्ट है तो उसे संतुष्ट करना मेरा परमधर्म है प्रभू प्रभू आप कहां जा रहे हैं देवी वहीं प्रभू जहां आप जा रहे हैं किन्तु मैं तो अपने भक्त मादवतास के पास जा रहा हूं उसे कुटिया बनाने में उसकी सायता करना है जहां नारायन वहां लक्ष्मी इसलिए मैं भी आपके साथ जाकर आपका कारे करोंगी आप जिंता मत कीजिए नए कारे कर लूगा आपको विश्वास है प्रभू कि आप उसके लिए घर बनवा सकेंगे कैसे विश्वास दिलाओं आपको उसमें कोई कठिनाए नहीं होगी आपको कश्च लेने की कोई अवशक्ता नहीं उच्चित है मत ले जाएए मुझे किन्तु मैं भी देखती हूँ कि उसकी कुटिया मेरे बिना घर कैसे बनती है यहाँ तो कोई लाब नहीं है खोड़ा हटकर प्रयास करता हूँ इतनी पत्रीली भूमी पर कैसे कुछ होगा नीव के लिए जहां खोदने का प्रयास करता हूँ मेरा फावडा पत्थर से टकरा जाता है लगता है महराज और मंत्री जी ने मुझे तो प्रभु जगनाच जी के साहरे ही छोड़ दिया है और वो है कि जैसे उन्हें कोई चिंता ही नहीं अन्यथा आते हैं ना मेरी साहरेता के लिए चलो भाईया मादवदास तुम अपना प्रयास करो वहाँ खोट कर देखो अन्यथा आते हैं अन्यथा है सका वसका आओ भेया इस चत्री के नीचे आजाओ जय कुंद दिखार। अधभुद। सर्वथा अधभुद। मेरे प्राण बचाने के लिए धन्यवाद मित्र। मित्र अध्र। लगता है किसी अन्य की प्रतिक्षा में थे तुम। मुझे देखकर निराशा ही हुई है तुम्हें। नहीं, नहीं बंदू। मेरे निराशा का कारण तुम्हें। बंदू, बंदू। इस निर्जन स्थान पर तुम पहले प्राणियों जो मुझे दिखाए दी। और तुमने तो मुझे गिरने से भी बचाया। इतनी कडी दूप ने अपनी छत्री से मुझे चाया दी। तो मैं भला तुमसे क्यों निराश होंगा। हाँ, यह सत्य है कि जिनकी प्रतिक्षा कर रहा था वो नहीं आए। अब जिनने मेरी चिंदा ही नहीं है वो भला क्यों आएंगे। उसके प्रभू, उसके निकट, सोयम छत्र लेकर खड़े हैं। और उसे देखो, वो कह रहा है कि उसके भगवान को उसकी चिंता ही नहीं है। फिर भी कानहा शांत रहकर उसका ये प्रलाप सुन रहे हैं। विश्वास नहीं होता। चलो भीया, अब अपना दुखड़ा तुमसे क्यों रूप। तुम जहां जा रहे थे, चले जाओ। इस कड़ी धूप में इस भूमे को खोधने कार्य तो मुझे ही करना होगा। थोड़ी च्हाओ की व्यवस्ता कर लू। अन्यथा, सूर्यदेव के ताप से तो मैं पत्ते की तरह सूख जाओ। मित्र, वहां नहीं, यहां से आरम्र कीचिए। यह मिट्टी थोड़ी कोमल लग रही है। मित्र, वास्तों में इस बंजब जमीन को खोधना संभा हो रहा है। बड़ी पार्खी आख है तुम्हारी भाहिया। एक एक्षन में उची स्थान डूण लिया आपमें। जैसे कि इस भूमी के कंड-कंड से ग्यात हो अप। ग्यात कैसे नहीं होगा। मेरी ही तो भूमी है। तो उसके बारे में मुझ से अधि किसको पताओगा। तुम्हारी भूमी अर्था है। तुम हो कौन भाहिया। अपने ही शब्दों से पकड़े गए प्रभू। अब भाहिया क्या कहेंगे अपने भक्त को। बताओ ना भाहिया। तुम हो गौन। अपना परिचे दो। कनहिया हूँ। गो सेवकों के एक साधारन परिवार से। तो फिर ये भूमी तुम्हारी कैसे हुई। जगनाथ जी पूरी ही मेरा घर है। तो यहां की भूमी तो मेरी ही हुई ना। पूरी का पावनधाम जितना प्रभु श्री जगनाध का है। उतना ही उनके भगतों गाभी है। उनकी भूमी भले ही हो भगतों की। इक भूमी को खुपने भगतों की चिंता नहीं। इतना कुकारा में में, कि नहीं आय। इतनी कठीनाइमे भी पड़ा। तब भी नहीं आया हूँ और एक तुम हो मेरे लिए एक आपरिचित होने पर भी सही समय पर संभाल लिया मुझे और अब मेरे लिए ये छत्री थामे भी खड़े हूँ अपरिचित कैसे जब से तुम मुझे मिले हो तब से कभी तुम मुझे सखा कहते हो कभी बंध हूँ तो कभी मित्र तो अब तुम ही गहो मैं तुम्हारे लिए अपरिचित कैसे हो सकता हूँ सखा और सखा का कारे मेरा भी कार है तो ये मैं तुम्हें अकेले नहीं करने दूँगा तो मैं तुम्हें अकेला कैसे छोड़ सकता हूँ मैंने इस कठोर कारे में तुम स्वयम को जोखने का कष्ट की उठाओगे मैंने तो मैं कर लोगे अच्छा कर लोगे अकेले ही हाँ हाँ करना ही पड़ेगा अब रभु जगनाजी कहा रहे मेरी साहता के लिए कि दू मैं तो हूँ ना यही तुम्हारी इच्छा है कि एक अपरिशित मित्र की साहईता करो तो ठीक है मैं तो मैं नहीं रोगोंगा जो सरलमन माले होते हैं उन्हें पैचानना इतना कठी नहीं होता इसलिए मैं तुम्हें जान चुका हूँ और जो शेश परिचे है वो तो साथ कारे करते करते मैं प्राप्त कर ही लूँगा प्रभु को मेरी किर्णों के ताप से इतना कष्ट हो रहा है मैं ही अपने ताप को कम कर लिता हूँ मैं अपने वायू प्रवास से वातावरन को शीतलता से भर देता मैं प्रभु के लिए मेखों की छाया उत्पन कर देता हूँ देखा सखा तुम आया और सारी कठिनाया सरल हो गए वाता वरन्ट स्वता बदल गया अन्यथा प्रभु जगन्नाजी तो इतने ताप में मुझसे ये कार्या करवा रहा थी इतने निर्दैया वो एसी तपती गर्मी में स्वयम कानहा से सहायता मिली है किन्तु इसका असंतोष समाप्थी नहीं हो रहा है किन्तु देखिये ना दाओं लगता है इसमें भी भाया कानहा को आनन्दार है देखो मित्र प्रभु के लिए ना तो मेरा दुखडा रोना बंधोगा और ना ही ये कार्या एक दिन में पूर्ण होगा तो मेरे जितने साहिता कर सकते थे कर चुक है इन्तो अब तुम्हे भी जाना चेहे तुम्हारा परिवार तुम्हारी प्रतिक्षा कर रहा होगा गरो अधा भोजन का समेय भी हो गया है किन्तु मैं एक आरी समाप्त करके ही जाओंगा इतने परिश्रम के बाद भूख न लगी तुम्हें भूख तो तुम्हें भी लगी होगी, ना? हाँ, लगी तो है. किन्तो यह दूर दूर तक कोई पेड़ पौधा भी नहीं है, कि उसी का फल ला कर तुम्हें दे दू. किन्तो कुछ तो करना होगा. यह ऐसे तुम्हें भूखे पेट नहीं रहना दी सकता, मैं? किन्ता मत करो सखा, भूखे पेठ हम शेशकायर नहीं करेंगे. क्या, तुम्हें तुम्हें पोटली में भूजन लेकर चले थे? क्या भूजन लाया हो तुम्हें सखा? महाभोग. यह देखो. सत्यका, प्रत्यक प्राणी में भगवान का वास होते हैं. जब से तुम यहां आया हो सखा, तब से मुझे भगवान के यहां होने का अभास हो रहा है. झाले हो तुम्हें प्रत्यक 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 कितना स्वादिष्ट बोजन है अनन्द आ गया तुम तो सदा पूरी के वासी रहे होंगे ना मित्र तब तो तुम्हें ये महाभूग प्रति दिन मिलता होगा फिर भी तुम्हें ये स्वादिष्ट लग रहा है अब आज इस महाभूग का स्वाद दुगना हो गया आज अप आउंठी कारण मुझे को तुम्हारी मित्रता प्रापथ हुई अन्ही का धन्यवाद भी करते हो और उन्हीं की शिकायद भी करते हो क्यों न करूँ हमारा आनन देखकर कदाचित उन्हें भी ज्याद हो जाएगा कि सखा क्या होता है मित्रता का अर्थ ही होता है समय पर एक दूसरे की सहायता करना और उन्हें देखो सहायता तो दूर की बात एक बार देखने तक नहीं आए वो इस भक्त सखा को बस अब ये ध्रिष्टता की सारी सीमाएं पार कर चुका है ये नहीं सखा अब विश्रामनी आप तो कारे करते ही रहना होगा चलो उठो चट बांदे में मेरे सहायता करो भगवान को आदेश भी देने लगा है ये इतना अपमान मेरे कानहा का लगता है अब मुझे ही जाकर समझाना होगा इस माधोदास को दाव भईया वहां है अपने भक्त को संभालने यदि उन्हें अपमान का आभास नहीं हो रहा है तो आप भी क्रोधितमत होए देखिये ना भगवान और भक्त का संभन कितना अद्भुत है प्रभु को तो इसमें कितना आनंदार है सखा सूर्यास्त हो रहा है शीघ्रह रात भी हो जाएगी तुम्हें घर नहीं जाना घर में परिवार वाले प्रतिक्षा कद्य होंगे कोई तो होगा तुम्हारे परिवार में हाहा है ना भरापूरा परिवार है अब वो सब मुझसे बहुत स्ने करते हैं बड़े भाईया है छोटी बहन है और मेरी प्रीय अरधांगिनी भी तो है प्रभु जगनाच जी के समान ही बड़े भाई छोटी बहन तो उनकी भी है अफसर मिलने पर मुझे भी उनसे मिलने में बड़ा अनंद आएगा भेंट तो तुम कर चुके हो अर्थाथ अर्थाथ सखा तुम जगनाच पूरी में इतने समय से हो मंदिर के प्रांगन में ही रहते हो और पूरी के प्रतियक बासी का मंदिर में आना जाना नियमित रूप से लगा रहता है तो संभव है तुम उनसे मिल चुके हो अच्छा वैसे तुम तो अभी भी कारे कर रहे हो तुम एगर परिवार के पास नहीं जाना है नहीं अभी नहीं कारे समाप करने पर ही जाओंगा मैं उन्हें समझा दूँगा कि मुझे विलम क्यों हुँआ बड़े भाई क्रोधित तो होंगे क्यों नहूं क्रोधित मैं ऐसे भक्त की सहायता करने का क्या आर्थ तो एक पल भी अपने भगवान की प्रति अपने असंतोश को दर्शाने में रुका नहीं अब यदि उसने एक शब्द भी ऐसा कहा तो मैं सहन नहीं कर पाऊंगा इस प्रकार तनिक भी विश्राम किये बिना प्रभू भक्त माधवदास की सहायता करते रहे अर्थात जिस भक्त के मन में प्रभू के लिए केवल शिकायते ही थी प्रभू उसकी सहायता कर रहे थे जीवन में कुछ शन ऐसे भी आते हैं जब मन का विश्वास तूट जाता है तब हम भगवान को दोश देते हैं कि वो हमारी सहायता नहीं कर रहे हैं किन्तु भगवान तो सदय भक्त के साथ रहते हैं उनकी दयाद्रिष्टी भी सदा हम पर बनी रहती है हमें बसावे शक्ता है अपने विश्वास को अडिग रखने की और फिर जब रात बीत गई नए दिन का सूर्योद ए हुआ तो कुटिया बनकर तयार हो चुकी थी कुटिया अब तयार है हाँ क्योंकि मेरा सच्चा मित्र मेरा सखाव मेरे साथ जो था कि अग्वान उसके साथ है उन्हें संमान देने के स्थान पर वो उनके साथ ऐसा व्यवहार कर रहा है जैसे दोनों के पद और अस्थान एक ही हों कब पहचानेगा यह अपने भगवान को अध्वुत है प्रभु अपने भक्त और अपने बीच कोई भेदभाव नहीं किया उन्होंने मैं तो इतने कम समय में कुटिया बनने की कलपना भी नहीं कर सकता था किन्तु यह तुम्हारे कारण ही पूरी हो सकी है लगता है अब यह प्रसंद में और अब तो अपने क्रोज से यह मुक्त हो गया बहुत समय से मुझे लेकर कुछ नहीं कहा इसने किन्तु सखा अब तुम्हीं बताओ बिना सामने आये बिना हाथ बढ़ाए कोई किसी की सायता भला कैसे कर सकता है और उन्हें कौन समझा है कैसे समझा है जिनके कान ही नहीं है वो भला मेरी बात क्या सुनेंगे बस बहुत सुन चुका हूं मैं अब मैं स्वयम को नहीं रोख सकता दाओ रभू है वो तो समझान संपन्नत होंगी सभी विकारों से दूर सबसे निर्मल, सबसे पावन किन्तु लगता है जगत के नाथ होने का गर्व है उन्हें तभी मुझ ऐसे साधारन भक्त के पास नहीं आ रहे है गन्हें या तो हुआ किन्हें या किन्हें कुल वल्राम, बैया? बैया आप बैया, यह तो वही सज्जन है, जिन्होंने मुझे जगनाच जी के बारे में बताया, यह तो महरे ब्राता है, बैया, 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 आपने और सभी ठीक कहा था जगनाच जी के बारे में, कि वह कितने महान है, सर्वशक्तिमान है, किन्तु आपने भी भूल कर दी थी, आपने कहा था, कि कि अल्यूग में भी जगनाच जी अपने भगतों के साथ रहते, किन्तु वह सत्य नहीं है, नहीं रहते हैं भाइया, उचेत कहाना सखाने? देखिये ना, इतने दिनों से प्रभू श्री जगनात की प्रतीक्षा में था लेकिन वह है कि उन्होंने अभीता किसे दर्शन ही नहीं दी पर इसका हाथ तक नहीं था माँ भाइया, भाइया, देखिये ना, मैंने सखा के लिए क्या बना है? कैसा लगा आपको? हाँ, बड़े भाइया, बताएये ना, कैसे बने एकुटिया? सत्य सुनन चाहते हो तुम तो सुनो तुम्हारी एक शुटिया तो अत्यंत सुन्दर बनी है किंतु एक कमी रह गई है पर भाइया कैसे कमी? कुटिया तो बन गई है किंतु घर नहीं जिस प्रकार मनुष्य का शरीर आत्मा बिन अधूरा है ठीक वैसे ही तुम्हारी ये कुटिया अभी अधूरी है तो बताईए ना बड़े भाया इस कुटिया को घर कैसे बनाए कोई भी भवन घर कैसे बनता है माधो ये तो तुमको ग्याती होगा ग्रहनी से तो माधवदास का घर बनाने में मेरी सहायता नहीं चाहिए आपको उसमें कारे ही कितना है एक छोटी सी कुटिया ही तो बनानी है आपको विश्वास है प्रभू कि आप उसके लिए घर बनवा सकेंगे उचित कहा वहियाने ये कुटिया तो घर तभी बनेगी जब एक रहनी आकर इसे घर बनाईगी नहीं नहीं मेरा विवा हो चुका है मेरी पतनी दिवंगत है किन्तो मैं तो उसी के प्रति निष्टावान हूँ और अपनी अंतिम श्वासता करहूंगा मैंने तो उसी से प्रेम किया और उसी की प्रेणा से मैं यहां आया हूँ जगनाच जी की शरण में उनकी सेवा करने आहां सखा अवश्य करना अपने प्रभू की सेवा किंतु किस ने कहा तुमसे कि तुम्हें विवाही करना होगा तुम्हारी भक्ति ही इस बात का प्रमाण है कि तुम्हारा प्रेम भी अटूट है इसलिए तुम्हें चिंता करने की कोई अवशकता नहीं है अभी बड़े भया नहीं तो का आप ग्रहने के बारे में तो आप क्या करेंगे हम इस खुटिया को घर कैसे बनाएंगे चिंता मत करो इस कारे में मेरी पतनी हमारा साथ देगी मैंने तो पहले ही कहा था कुछ कारे ग्रहिने के बिना अधूरे ही रहते हैं सुम्नत वन्दित सुन्दरि माधवि चन्द्र सहोदरि है ममाये मूनि गण वन्दित मोक्ष प्रदायनी मन्जुल भाशिनी वेदनुते पंकजवासीनी तेवसु पूजित सद्दुन वर्षिन शांतियोते जय जय है मधु सुदन कमीनि आदिलक्ष्मी परिपाताया वाँ, क्या सईयोग है? ये तो वही माता है जिन्होंने मुझे भोजन दिया था हाँ, ये ही है मेरी पत्नी, मेरी अर्धांगीनी कलमश नाशीनि कामीनि वैधिक रूपीनि वेदमाए शिर समोची ने उचित कहा था मैं तुम्हारे पूरे परिवार से मिल चुका पनाम भावी माँ आपने बड़ी कृपा के मुझ पर मुझे भोजन दिया और आपके पतीदेव ने मुझे सरचिपाने के लिए चद दी बल्राम भाया के कहया नुसार ग्रहनी के हाथ लगे बिना ये कुटिया अधुरी ही रहेगी उर्न नहीं होगी भूल तो मेरी ही थी मुझे आपको साथ लाना चाहिए था देवी अब कि दुख्या अब आप हमारी सहायता करेंगी अरे सखा शांत मत रो भाभी मासे अनुरोत करो ना चिंता मत कीजे मैं इसलिए तो आई हूँ यहाँ पर सर्वग्ये सर्ववर्दे सर्वदुष्ट भयंकरी सर्वदुख हरे हरे महालक्ष्मी हम सब कुछ भगवान से चाहते हैं लेकिन कोई यह नहीं सोचता कि भगवान हमसे क्या चाहते हैं वे तो केवल भावनाओं के भूखे हैं तुम्हारी भावीमा ने कहा है वो भूलना मत पूरे विधी विधान के साथ पूजा अवश्य करना है पूजा की विधी तो मुझे ग्यात नहीं पुजारी जी तो है प्रभु जगनाथ जी की पूजा विधी शिखाने के लिए मुझसे भी कोई स्रेष्ट है यहाँ वो कौन है पुजारी जी वो है श्री जगनात जी की जै श्री प्रभुनारायन जी की जै कौन है ये